अक्षे कुमार की पिछली कई फिल्में लगातार बॉक्स ओपिस पर असफल सावित हुई और उनकी हालिया रिलिस सर्फिरा भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई साल 24 में इससे पहले आई उनकी फिल्म बड़े मिया छोटे मिया भी बॉक्स ओपिस पर अंधे मुग गिर गई थी ऐसे में कई बार उन पर साल में एक साथ चार फिल्मे करने को लेकर तंज भी कसा गया एक्टर पर आरोप लगे कि वो एक साथ कई फिल्मों पर काम करते हैं और यही फ्लॉप होने की पीछे की वज़ा है वहीं अब अक्षे कुमार ने मल्टिपल प्रोजेक्ट्स को लेकर उन पर तंज कसने वालों को मूँ तोर जवाब दिया है इसके साथ यह उन्होंने बेरोजगारी की भी याद दिलाई अक्षे कुमार ने अपने हालिया इंटर्विव में इस आरोप फुले कर बात की गजल अलग की यूटूब शो में बात करते हुए उन्होंने कहा मुझे कहते हैं यह चार फिल्म क्यों करता है साल में इसको एक फिल्म करनी चाहिए चलो मैं एक पिक्चर कर लेता हूँ बाकी दिन क्या करूंगा तेरे घर में आओ बेटा याद रेखना भाग्यसाली है वो लोग जिने काम मिलता है यहां रोज कोई ना कोई बोलता है बेरुजगारी चल रही है यह चल रहा है वो चल रहा है जिसको काम मिल रहा है उसको तो करने दो ऐसा हो रहा है अगर किसी को काम मिल रहा है तो उसे करने दो अक्षे कुमान ने हाली में बड़े मिया छोटे मिया के फुलाप होने पर भी अपनी चुपी तोड़ी थी फोफस इंडिया से बातचीत में उन्हें कहा हर फिल्म के पीछे बहुत सारा खून पसीना और जुनून होता है किसी भी फिल्म को असफलते देखना दिल तोड़ने वाला होता है लेकिन आपको सकरात्मक पहलू भी देखना सीखना होगा हर सफलता आपको सफलता का मुल्य सिखाती है और इसके लिए आपके भूग को और भी बढ़ाती है ऐसी नियूज से अपडेट हैने के लिए वाया टोक को सब्सक्राइब करें